झारखंड में विधानसभा चुनाव को लेकर 4 चरण के चुनाव संपन्न हो चुके हैं और अब पांचवें यानी आखिरी चरण का चुनाव बाकी है। लिहाजा तमाम दलों ने अपनी सारी ताकत झोंक दी है। इस चरण में प्रदेश में गुरुजी के नाम से मशहूर shibu soren के परिवार की प्रतिष्ठा दांव पर है। वहीं दूसरी ओर bjp पूरी तरह modi majic के भरोसे है। ऐसे में सवाल उठ रहे हैं कि झारखंड चुनाव के आखिरी चरण में किसका चलेगा जादू? क्या गुरुजी के गढ़ में चल पाएगा modi majic? दरअसल झारखंड में हुए 4 चरणों के चुनाव में 65 सीटों पर वोटिंग शुरू हो चुकी है और अब बाकी बची 16 सीटों पर झारखंड मुक्ति मोर्चे की फर्स्ट फैमिली का लिटमस टेस्ट होना है। इस चरण में संताल क्षेत्र की सीटों पर वोटिंग होनी है, जहां सोरेन परिवार के 2 सदस्य चुनावी मैदान में हैं। jmm अध्यक्ष और सीएम के दावेदार माने जा रहे हेमंत सोरेन 2 सीटों दुमका और बरहेट से चुनाव लड़ रहे हैं। वहीं उनकी भाभी सीता सोरेन जामा विधानसभा सीट से चुनावी समर में उतरी हैं। ये तीनों सीटें अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित हैं। 2014 के चुनाव में हेमंत ने बरहेट सीट से 24,000 वोटों के भारी अंतर से जीत हासिल की थी, लेकिन वो bjp के लुइस मारंडी से दुमका में हार गए थे। बरहेट विधानसभा राजमहल लोकसभा क्षेत्र के तहत आती है। 2019 के लोकसभा चुनाव में यही इकलौती सीट jmm ने जीती थी। यहां jmm के विजय हंसदक ने bjp कैंडिडेट हेमंत मुर्मू को लगभग 1 लाख मतों के अंतर से शिकस्त दी थी। ऐसे में हेमंत सोरेन अपनी जीत को लेकर आश्वस्त हैं। उन्होंने कहा कि लोगों के बीच मौजूदा सरकार के प्रति गुस्सा साफ दिखता है और वो हमारे साथ है। हालांकि दुमका में हेमंत सोरेन को कड़ी चुनौती मिल रही है। 2019 के लोकसभा चुनाव में उनके पिता shibu soren इस सीट से हार गए थे। इस सीट से शिबू 7 बार सांसद रह चुके हैं। जहां तक जामा सीट की बात है तो ये सीट झारखंड के गठन से पहले jmm का गढ़ रही है। 1980 से पार्टी लगातार इस सीट पर जीत रही है। सिर्फ 2005 के चुनाव में bjp ये सीट jmm से छीनने में कामयाब हुई। आखिरी चरण में कोई कसर नहीं रह जाए, इसके लिए वोटिंग से ठीक पहले प्रचार अभियान के लिए हेमंत सोरेन दुमका के अपने पुश्तैनी घर में शिफ्ट हो गए हैं। ऐसे में देखने वाली बात होगी कि पांचवें राउंड के लिए 20 दिसंबर को होने वाली वोटिंग में गुरुजी का जादू चलता है या फिर Modi magic. India news viral की रिपोर्ट।